हेलो फ्रेंड, आज मैं बनाऊँगी ये आलू से बहुत ही ज़्यादा बिल्कुल हटके ये रेसिपी बनाने वाली हूँ और बहुत ही टेस्टी है ये। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगी थी मुझे, तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगी और मैंने पहली बार ही बनाई थी ये। इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो आलू ले लिए थे। इस आलू को मैं ना इस टाइप से, चाहे आप जो मशीन होती है ना चिप्स वाली, उससे कट कर सकते हो या फिर ऐसे चाकू से कट कर सकते हो। इस टाइप से चाकू से कट कर लो। सेम इस टाइप से कट करना है। और ये रेसिपी ना बहुत ही जल्दी बन जाती है, बहुत ही जल्दी बन जाती है। ये चाकू से कट करने में थोड़ा टाइम लगता है चिप्स को, अदरवाइज़ अगर आपके पास मशीन है ना, मशीन से कट करोगे तो मशीन से भी बहुत जल्दी से ये कट हो जाती है। चिप्स जब कट हो जाएँगी तब इसको इस टाइप से कट कर लेंगे। सेम इस टाइप से कट करना है आलू को। इस टाइप से कई सारी चिप्स ले लेनी है। लेने के बाद इस टाइप से कट करना है। आलू मेरे कट हो चुके हैं तो मैंने यहाँ पे ना एक जो शिमला मिर्च है उसको भी इस टाइप से कट कर लूँगी। मैंने यहाँ पे आधा शिमला मिर्च कट की है। इस टाइप से कट करना है। आप इसमें गाजर भी कट कर सकते हो। मैंने गाजर कट नहीं की है, आप कर सकते हो। इस टाइप से इसको इस टाइप से निकाल इसमें डाल लूँगी। फिर मैंने पानी को काफ़ी ज़्यादा अच्छे से मैंने गर्म कर लिया है। अब गर्म पानी को ना मैं इसमें डाल दूँगी। एक बार इसको अच्छे से धुल लेंगे। इसको इस पानी को निकाल दूँगी मैं धुल करके अच्छे से।
इस टाइप से पानी को निकाल दूँगी मैं। और फिर इसमें मैं फिर से गर्म पानी डालूँगी। इस टाइप से गर्म पानी को फिर से मैंने डाला है इसमें। अब इस पानी को मैं ना, इसमें आलू को मैं चार से पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दूँगी गर्म पानी में ही। चार से पाँच मिनट हो चुके थे। अब जो इसमें पानी था वो भी मैंने पानी निकाल दिया है। इस पानी को भी मैं अच्छे से निकाल दूँगी इस टाइप से। अब फिर मैंने यहाँ पे पैन ले लिया है। इस पैन में मैं थोड़ा सा ऑयल डालूँगी, बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं डालूँगी, थोड़ा सा डालूँगी ऑयल। ऑयल डालने के बाद मैंने इसमें ये इस टाइप से आलू जो थे मेरे, उसको मैंने इसमें डाल दिया है, अच्छे से चलाया है। अब इसमें मैं डाल दूँगी आधा चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच मैंने इसमें लाल मिर्च डाली है। आप इसमें हरी मिर्च भी डाल सकते हो अगर आप ज़्यादा तीखा खाते हो तो। और मैंने इसमें विनेगर डाला है ये। एक चम्मच के करीब होगा विनेगर। सिर्फ़ इतना ही डालूँगी और अच्छे से इसको मिक्स कर लूँगी। बहुत ज़्यादा मैंने इसमें मसाले वगैरह यूज़ नहीं किए हैं, सिर्फ बहुत ही सिंपल टाइप से ही बना रही हूँ। अच्छे से मिक्स कर दिया है इसको। अब इसको मैं ढक करके पाँच से छः मिनट के लिए ऐसे ही पका लूँगी, बिल्कुल स्लो फ्लेम पे। पाँच से छः मिनट हो चुके थे मैंने तो मैंने इसको ओपन कर लिया है। आप देख सकते होंगे काफ़ी अच्छे से ये पक करके रेडी हुए हैं। अच्छे से इसको चलाया है मैंने इस टाइप से। इसमें पानी वगैरह का यूज़ नहीं किया है। आप देख सकते हो पक चुके हैं मेरा जो आलू है ना, पक चुका है। अब इसको मैंने प्लेट में निकाल लिया है इस टाइप से।
ये रेसिपी बन के रेडी है। अब इसको मैं ना खा के दिखाती हूँ। वाह, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये बनी हुई है। आप भी इसे ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है ये। और बहुत ही जल्दी, बहुत ही आसान तरीके से ये बन जाती है। कोई भी ज़्यादा मेहनत नहीं है इसमें बनाने में, बहुत ही आसान तरीके से बन जाती है। अगर आपको ये रेसिपी मेरी अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। Thank you, bye bye. फिर मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए खाइए पिए मज़े करिए।